India और पाकिस्तान का जो मैच चल रहा था, बहुत ही शानदार रैंक चल रही थी ग्रैंड लीग में। इसमें से दोस्तों मैंने जो तीन टीम नंबर तीन थी वो आप लोगों के साथ शेयर भी करी थी Telegram चैनल पे। ये जो मैच था दोस्तों एवेंडेड हो गया, वरना ग्रैंड लीग लगने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई थी। इस मैच में अगर आप मेरी टीम देखोगे तो जो सबसे टॉप पे टीम चल रही थी उसकी रैंक कुछ इस तरीके से थी और प्लेयर कॉम्बिनेशन ये मैंने क्रिएट किया हुआ था। तीनों के तीनों बैट्समैन बचे हुए थे। यहाँ पर देखोगे दोस्तों तो रिजवान, इफ्तिखार अहमद, आगा सलमान जैसे तीन डिफरेंशियल थे, शादाब खान थे, वाइस कैप्टन के रूप में जसप्रीत बुमराह थे। तो ये कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा था। अगर ये मैच कंप्लीट होता तो ग्रैंड लीग लगने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई थी। पॉइंट्स भी यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके अलावा एक टीम ये भी थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर भी करी थी दोस्तों Telegram चैनल पे। अगर ये मैच कंप्लीट होता, इंडिया विन करती, तो यहाँ पर आप देख सकते हो पांचों मेन बॉलर अपनी टीम में थे और कैप्टन अपने अभी बॉलिंग करने के लिए बचे हुए थे। तो ये रैंक और यहाँ पर एक डिफरेंशियल प्लेयर के रूप में अपनी टीम में ये प्लेयर्स भी थे। तो ये मैच दोस्तों बहुत ही शानदार जा रहा था, ग्रैंड लीग में लगने की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा हाई थी, बट अनफॉर्चुनेटली अपना लक साथ नहीं दिया और ये मैच कंप्लीट नहीं हो पाया। इसके बाद दोस्तों कल के जो मैचेस गए थे उनमें भी ग्रैंड लीग में बहुत अच्छे अच्छे रैंक आई थी और आप लोगों के साथ मैं टीम भी शेयर कर देता हूँ, तीन टीम हो। तो Telegram चैनल को अगर आपने ज्वाइन नहीं करा हो तो जल्दी से Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। कल भी दोस्तों ग्रैंड लीग में दो मैचेस ऐसे गए थे जिसमें मेरी मिस हुई थी, एक तो याला Pakistan women South Africa women का, इसके अलावा दोस्तों एक और मैच था जिसमें ग्रैंड लीग मिस हुई थी। और इस तरीके के दोस्तों जो अगर आप टीम बनाना चाहते हो तो आपको अपडेट वगैरह Telegram चैनल पर मिलेंगे। वीडियो को पूरा देखोगे तो इस तरीके से टीम कॉम्बिनेशन आप खुद भी बना पाओगे और काफ़ी अच्छी आप लोगों की भी विनिंग हो पाएगी। तो टीम बनाना सीख लो किस तरीके से प्लेयरों को सिलेक्ट किया जाता है, 90% से ऊपर के कौन कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट रहते हैं, 10% वाले जो कि बहुत कम लोगों ने लेते हैं उनमें कौन कौन से प्लेयर ग्रैंड लीग में अच्छा परफॉर्मेंस देके जाते हैं, वो सब कुछ आपको इस वीडियो में पता पड़ेगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखा करो, पूरा देखोगे तो आप लोगों को भी क्लियर होगा कि कौन कौन से प्लेयर आज के मैच में इंपॉर्टेंट रहेंगे जिनको आज अपन ग्रैंड लीग में टीमों में ट्राई कर सकते हैं और अच्छा ग्रैंड लीग में विन कर सकते हैं। तो आज दोस्तों इंडिया और Nepal का मैच है जिसके बारे में अपन बात करने वाले हैं और यहाँ पर मैंने तीन टीम कॉम्बिनेशन बना चुका हूँ, जिसमें से दोस्तों दो जो कॉम्बिनेशन है पूरे के पूरे इंडिया के फेवर बनाए और एक जो कॉम्बिनेशन है वो दोस्तों थोड़ा सा मतलब Nepal के प्लेयर्सों को भी प्रीफर करा है। क्या कॉम्बिनेशन है वो आपको इस वीडियो बताऊंगा और कौन कौन से प्लेयर सेलेक्ट करें वो भी आपको पता पड़ेगा। बस आपको वीडियो पूरा ज़रूर देखना है, स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है दोस्तों। यहाँ पर एक अपडेट है इंडिया की तरफ से दोस्तों कि जसप्रीत बुमराह आज अनअवेलेबल है, इंडिया जा चुके हैं वापस से, तो उनकी जगह पे आज मोहम्मद शमी के हाई चांसेस है कि आज आपको खेलते हुए दिखे और अगर आएंगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, कैप्टन ज़रूर ट्राई कर लेना आज के मैच में इनको। दोस्तों आज के मैच में अगर आप देखोगे पिचहत्तर परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर कौन कौन से प्लेयर है, तो ये जो प्लेयर्स आप दिख रहे हो स्क्रीन पे दोस्तों आठ प्लेयर है ऐसे जिनका सिलेक्शन सेवेंटी फाइव परसेंट से ऊपर है, ठीक है। इनमें से दोस्तों इंडिया के तीनों के तीनों ओपनर हैं, यहाँ पर हार्दिक पांड्या, जडेजा है और यहाँ पर सिराज को लोगों ने ले रखा है पचहत्तर परसेंट से ऊपर।
ईशान किशन का भी सिलेक्शन काफ़ी हाई है क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन में बेस्ट ऑप्शन ये रहने वाले हैं। इसके अलावा यहाँ पर सोमपाल कामी जो कि लास्ट टेस्ट में कुछ रन बना के गए, साथ ही साथ दो विकेट भी निकाल के गए थे डेथ वाला ओवर डालते हुए। तो इन सभी का सिलेक्शन हाईली है और इनमें से दोस्तों कौन से ऐसे प्लेयर है जिन पे आप ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो। तो सबसे पहले दोस्तों रोहित शर्मा की अपन बात करें तो रिसेंटली फॉर्म अच्छा चल रहा है, लास्ट टेस्ट में अच्छी नॉक खेल रहे थे लेकिन अनफॉर्चुनेटली आउट हो गए। और सामने वाली टीम में बॉलर कौन रहेंगे, सोमपाल कामी रहेंगे, कारण कैसे रहेंगे, इनिशियल में अच्छी बॉलिंग करते हैं और फॉर्म में भी दिख रहा है। तो अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो, हाई रिस्क लेना चाहते हो तो आप रिस्क ले सकते हो इनको ड्रॉप करने की। अदरवाइज दोस्तों सेफ प्लेयर है, आप बिल्कुल अपनी टीमों में ट्राई कर सकते हो। बहुत से लोग इनको कैप्टन भी बनाने वाले हैं। सो ज़्यादा रिस्क लेने को नहीं बोलूँगा। इस मैच में इंडिया के विनिंग चांसेस काफ़ी हाई है और इंडिया के बैट्समैन बॉलर दोनों अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं। सो टीम कॉम्बिनेशन इंडिया के फेवर में ही ज़्यादा रखिएगा। कुछ एक कॉम्बिनेशन ऐसा बनाइएगा जिसमें दोस्तों आप चाहो तो नेपाल के कुछ प्लेयर्सों को प्रीफर कर सकते हो। यहाँ पर विराट कोहली वन डाउन पे आते हैं, शुभमन गिल आते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ ध्यान में रखना है, अगर नेपाल पहले बैटिंग करेगा तो क्या हो सकता है दोस्तों, कम स्कोर पे ऑल आउट हो सकता है। उस कंडीशन में क्या हो सकता है, विराट कोहली की बैटिंग ना आ पाए। तो Virat Kohli highly selected player है, बहुत से लोग कैप्टन भी बनाने वाले हैं। तो आज आप क्या कर सकते हो, इन पे रिस्क ले सकते हो। किस कंडीशन में, अगर इंडिया पहले चेस करता है तो, ठीक है। और ये सेम चीज़ फॉर ईशान किशन के लिए बोलूँगा, बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है, इनसे अगर ज़्यादा पॉइंट आसिफ शेख दिला गए और इनको रन आउट कैचेस स्टंपिंग के पॉइंट नहीं मिल पाए तो हो सकता है कि आपको कम पॉइंट दिला के जाए दोस्तों। तो आप उस कंडीशन में क्या कर सकते हो, इनको भी रिस्क ले सकते हो, इनकी जगह पे आसिफ शेख को अपनी टीमों में प्रीफर कर सकते हो। शुभमन गिल इंपॉर्टेंट रहेंगे, रोहित शर्मा इंपॉर्टेंट रहेंगे, जडेजा, हार्दिक पांड्या, मोहम्मद सिराज। इंडियन बॉलर्स जो रहने वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों पहले बैटिंग हो या बाद में बैटिंग हो विकेट डेफिनेटली गिरने वाले हैं नेपाल टीम के। तो बॉलर्सों पे विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है और बैट्समैनों को किस कंडीशन में ड्रॉप करना है वो मैं आपको बता चुका हूँ। ये सारे हाईली सिलेक्टेड प्लेयर हैं जिनका सिलेक्शन 75% से ऊपर रहा है दोस्तों। इसके अलावा अगर अपन बात करें आज का जो मैच है दोस्तों फिर से रेन अफेक्टेड है और आज जो है चांसेस और ज़्यादा बढ़ गए हैं, 80% के करीब करीब चांस है कि आज रेन होगी दोस्तों डेफिनेटली। तो ये मैच भी एवेंडेड हो सकता है, तो उसके अकॉर्डिंगली इन्वेस्ट करिएगा। स्क्रीन पे जो तीन प्लेयर देख रहे हो इनका सिलेक्शन है 50% से लेकर 75% के बीच में दोस्तों। इन तीन इस कैटेगरी में दोस्तों तीन प्लेयर आ चुके हैं, दीपेंद्र सिंह आयरे, मोहम्मद सामी और कुलदीप यादव। ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाले हैं इस मैच में दोस्तों, विकेट टेकर बॉलर और विकेट डेफिनेटली लेके जाएंगे। यहाँ पर दीपेंद्र सिंह आयरे हाईली सिलेक्टेड है, तो इन पे आज आप रिस्क ले सकते हो, इनको अपनी टीमों में ड्रॉप कर सकते हो और किसी कम सिलेक्टेड वाले डिफरेंशियल प्लेयर को जीएल टीम में ले सकते हो, जिनका सिलेक्शन पाँच परसेंट दस परसेंट से भी नीचे हो, उन प्लेयरों को प्रीफर कर सकते हो रेदर देन दीपेंद्र सिंह आयरे, जिनका सिलेक्शन पचास परसेंट से पिचहत्तर के बीच में आता है दोस्तों। बट ये दो मस्ट पिक रहेंगे, इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं।
अब दोस्तों अपन जो प्लेयर्स देख रहे हैं इनका सिलेक्शन और कम है और ये ग्रैंड लीग में और ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। यहाँ पर Nepal के बैटिंग बैटिंग सेक्शन में आप देखोगे तो आपको तीन प्लेयर्स देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों बैट्समैनों को मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप Nepal के बैट्समैनों को प्रीफर करो, क्योंकि सामने जो बॉलिंग अटैक है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और इनसे आप ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते हो। तो इन पे ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा, इनको ज़्यादा रोटेशन में मत लाइएगा। इनकी जगह पे दोस्तों श्रेयस अय्यर काफ़ी अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं अगर पहले India बैटिंग करता है तो। अगर चेस करेगा तो हो सकता है इनकी भी बैटिंग ना आ पाए, तो उस कंडीशन में आप श्रेयस अय्यर को भी रिस्क ले सकते हो, ड्रॉप कर सकते हो। बट India पहले बैटिंग करेगा तो श्रेयस अय्यर अपने लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट डिफरेंशियल पिक रहेंगे, क्योंकि दोस्तों अगर आप देखोगे तो अस्सी परसेंट से ऊपर लोगों ने किसको ले रखा है, रोहित शर्मा को ले रखा है, शुभमन गिल को रखा ले रखा है, विराट कोहली को ले रखा है। और वही श्रेयस अय्यर का सिलेक्शन देखोगे तो काफ़ी कम लोगों ने इनको टीम में ले रखा है। तो ये डिफरेंशियल रहेंगे अगर India पहले बैटिंग करेगा तो, ठीक है। अदरवाइज आप इन तीन के साथ जा सकते हो, ये काफ़ी अच्छे सेफ ऑप्शन रहने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर कुशल मल्ला है, यहाँ पर गुल ये है झा है दोस्तों, इनको टीमों में ट्राई कर सकते हो। कुशल मल्ला पर भी ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा, इनको ज़रूर ट्राई कर सकते हो क्योंकि ये बॉलिंग करते हैं और अगर फर्स्ट इनिंग में Nepal बॉलिंग करेगा तो ये आपको कुछ ज़्यादा पॉइंट भी दिला सकते हैं। शार्दुल ठाकुर मस्ट रहने वाले विकेट टेकर बॉलर है और अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हैं, स्पेशली अगर India पहले बैटिंग करेगा तो क्या होगा दोस्तों, कुछ गेंदें भी खेल सकते हैं ये और रन भी बना सकते हैं, तो दो तरफ से आपको पॉइंट दिला सकते हैं। लामिछाने का फॉर्म बहुत अच्छा चल रहा है, लास्ट में ज़रूर एक ही विकेट निकाल पाए थे, बट काफ़ी अच्छे विकेट टेकर बॉलर है, उस वेन्यू पर स्पिनर को मदद है तो ये परफॉर्मेंस दे सकते हैं। हालांकि रेन के कारण दोस्तों हो सकता है स्पिनर इतना अच्छा परफॉर्मेंस ना दे पाए, बट ओवरऑल देखा जाए तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर Nepal पहले बॉलिंग करता है तो, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में आपको बता दिया है कि इस कंडीशन में आप किस किस को ले सकते हो, ड्रॉप कर सकते हो। अब अपन देखने वाले हैं और भी ज़्यादा रिस्की प्लेयर और भी बेहतरीन ग्रैंड लीग के प्लेयर्स दोस्तों। दोस्तों दस परसेंट के नीचे केवल एक ही प्लेयर बचा है और वो है ललित राजवंशी। इनको ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई कर लेना, लास्ट विकेट लेस गए हैं, पूरे दस ओवर की गेंदबाजी करेंगे, अगर दो या तीन विकेट निकाल गए तो आपकी ग्रैंड लीग की टीम बहुत अच्छी है कर सकते हैं। वेन्यू पे इनको मदद मिलेगी, स्पिनरों को हेल्प मिलती है यहाँ पर, तो इनको आप ग्रैंड लीग में अपनी टीमों में रोटेशन घुमा सकते हो। कब? अगर Nepal पहले चेस करता है तो उस कंडीशन में ये बहुत इंपॉर्टेंट ग्रैंड लीग वाले प्लेयर रहेंगे। सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है, बहुत डिफरेंशियल आपको जीएल विन कराने में हेल्प कर सकते हैं, तो ग्रैंड लीग की टीमों में आप इनको ट्राई कर सकते हो किस कंडीशन में अगर Nepal चेस करता है तो। दोस्तों अभी अपन ने सारे के सारे प्लेयर्स के बारे में डिस्कस करा, किस किस को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, कौन कौन से प्लेयर को ड्रॉप कर सकते हो, किस कंडीशन में किस प्लेयर को आप प्रीफर कर सकते हो, India पहले बैट करेगी तो कौन कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, अगर चेस करती है तो कौन कौन से प्लेयर पे आप रिस्क ले सकते हो, सब कुछ आपको बता चुका हूँ। अब आप ग्रैंड लीग में मल्टीपल टीम बना सकते हो। यहाँ पर मैंने क्या करा है, अपनी तीन टीम आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। पहली टीम क्या है, पहली टीम आपको तब लगानी है अगर दोस्तों India पहले बैटिंग करता है तो। कैप्टन किसको बना दिया, रोहित शर्मा को, वाइस कैप्टन बना दिया शुभमन गिल को, क्योंकि इनसे एक्सपेक्टेशन रख रहा हूँ कि लंबी पारी दोनों के दोनों सामने वीक टीम है उनके अगेंस्ट खेल सकते हैं। विराट कोहली वन डाउन वाले को लिया है, यहाँ पर चाहता तो श्रेयस अय्यर को भी टीम में ले सकता था बट नहीं लिया है। रीज़न क्या है, अगर दोस्तों ये दोनों लंबी पारी खेल गए, विराट कोहली आएंगे, उसके बाद सीधे सीधे कौन आ जाएंगे, ईशान किशन आ जाएंगे या तो दोस्तों हार्दिक पांड्या आ जाएंगे।
श्रेयस अय्यर का बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे हो सकता है अगर ये बड़ी पारी खेल गए तो। तो वही सोच के श्रेयस अय्यर को हटाया है और फिर छः के छः मेन मेन बॉलर्सों को टीम में रख लिया है। कोई सा भी बॉलर विकेट लेके जाए, ये दोनों अगर सौ सौ रन भी बना गए तो सफिशिएंट पॉइंट दिला देंगे कि कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट ऑप्शन बन जाएंगे। इसके अलावा एक ही ऐसा प्लेयर लिया है करण केसी को, अभी आपके ऊपर रहेगा, आप करण केसी के साथ जा रहे हो, सोमपाल कामी के साथ जा रहे हो, संदीप लामिछाने या फिर ललित राजवंशी को अपनी टीम में ले रहे हो, या फिर किसी एक एक्स्ट्रा बैट्समैन को अपनी टीम में रख रहे हो। तो यही प्लेयर डिफरेंस क्रिएट करने वाला है इस मैच में दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, आप अपने अकॉर्डिंगली कुछ भी इसमें चेंजेस कर सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन अगर बदलना है वो भी बदल सकते हो, रोटेशन घुमाना है वो घुमा सकते हो, इधर इनको कैप वाइस कैप करना है वो कर सकते हो, या यहाँ पर भी आप कर सकते हो। तो ये आपके ऊपर रहेगा, आप इस टीम में कुछ भी अपने अकॉर्डिंगली चेंजेस कर सकते हो। दूसरी टीम देख लो, दूसरी टीम में क्या कर रखा है, अगर दोस्तों इंडिया चेस करेगा तो अपन क्या टीम क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आसिफ शेख से ज़्यादा उम्मीद नहीं लगा रहा हूँ, यहाँ पर ईशान किशन को ही रखा है, क्योंकि अगर 10 विकेट Nepal के गिरेंगे तो ये अपने को कैचेस स्टंपिंग का अच्छे पॉइंट दिला सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ईशान किशन के साथ गया हूँ। रोहित शर्मा है, विराट कोहली, शुभमन गिल है, टॉप के तीनों बैट्समैन रख रखे हैं। यहाँ पर कैप्टन मेरे मोहम्मद शमी, वाइस कैप्टन मेरे सिराज है। मोहम्मद शमी नए प्लेयर के रूप में आएंगे जसप्रीत बुमराह की जगह पे, सो डेफिनेटली अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हैं, तो इनको कैप्टन मैंने सीधे सीधे बना दिया है। बाकी सारे के सारे मेन मेन छः इंडियन बॉलर्स है और सोमपाल कामी को रख रखा है, बैटिंग बॉलिंग दोनों का एडवांटेज ध्यान में रखते हुए। तो ये मेरा टीम कॉम्बिनेशन है, तब लगाऊंगा अगर इंडिया पहले चेस करता है तो दोस्तों। तीसरा कॉम्बिनेशन देख लो, तीसरा देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर Telegram पे नहीं जुड़े तो जुड़ जाना, क्योंकि फाइनल अपडेट आपको Telegram चैनल पर ही मिलेंगे। और इस वीडियो को लाइक नहीं करा हो लाइक ज़रूर कर दो, अपने दोस्तों में शेयर करो जो ग्रैंड लीग खेलता हो दोस्तों। और नए हो पहली बार चैनल पर आ रहे हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना, ताकि इस तरीके की ग्रैंड लीग वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। तीसरी टीम देख लो, ये जो टीम बनाई है दोस्तों थोड़ी सी यूनिक है, क्योंकि इसमें कुछ बड़े प्लेयरों पर रिस्क लिया है। रोहित शर्मा नहीं है, शुभमन गिल नहीं है, श्रेयस अय्यर नहीं है, विराट कोहली को एकमात्र बैटिंग के रूप में ले रखा है। हार्दिक पांड्या कैप्टन है, रविंद्र जडेजा वाइस कैप्टन है, बैटिंग बॉलिंग दोनों का एडवांटेज ध्यान में रखते हुए। ईशान किशन टीम में है, इसके अलावा मेन मेन सारे बॉलर इंडियन हैं और बाकी तीन जो मेन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बॉलर रहते हैं Nepal टीम की तरफ से, उन तीनों बॉलरों को प्रीफर करा है। ये टीम चलने के तब ज़्यादा चांसेस रहेंगे अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगा, क्योंकि उस कंडीशन के अकॉर्डिंगली अपने पास दोस्तों ये दो प्लेयर है जो कि अपने को बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी पॉइंट दिला सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों सोमपाल कामी है, करण केसी है, सो एक्सपेक्टेशन ये रख रहा हूँ कि टॉप ऑर्डर इंडिया का कॉलेप्स हो जाएगा, रोहित शर्मा जल्दी आउट हो सकते हैं, शुभमन गिल जल्दी आउट हो सकते हैं, विराट कोहली आएंगे, श्रेयस अय्यर जल्दी अगर विकेट गंवा देते हैं तो बाद की अपने पास बैटिंग है और ये टीम काफ़ी अच्छा कर सकती है, क्योंकि अपने पास सामने वाली टीम के भी बॉलर्स है जिनको बहुत कम लोगों ने लेने वाले हैं दोस्तों। तो ये टीम कॉम्बिनेशन इंडिया अगर पहले बैटिंग करेगा तो चलने की हाई पॉसिबिलिटी रहेगी, अदरवाइज दोस्तों चेजिंग में भी चल सकती है, लेकिन थोड़ी सी पॉसिबिलिटी इस टीम की फिर कम हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपके साथ तीनों टीम शेयर करी है, आपको जो बेस्ट टीम लग रही है नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हो। Telegram से नहीं जुड़े हो जरूर जुड़ जाना, क्योंकि फाइनल अपडेट आपको Telegram चैनल पे मिल जाया करेंगे।